तेरे सहर में इतनी मुलाकाते हैं देखकर मैं हैरत मैं पड़ गया देखकर अपने आसकों को सड़क पर यहां दर्वाजे खुल जाया करते हैं तेरे सहर में इतनी मुलाकाते हैं देखकर मैं हैरत मैं पड़ गया देखकर अपने आसकों को सड़क पर यहां दर्वाजे खुल जाया करते हैं मेरे गाउं में महबत देखी हैं मैंने सिर्फ आँखों ही आँखों में आसकों की वसल पर तो जनाजी उठ जाया करते हैं इन काले दिल वालों के बड़े बड़े धरवारों पे न देखो है लिखा क्या इज़त जुबान इमान ये देखो है नहीं विका क्या उस सक्स के कागजादों में गरीबी का ठपा है जरूर उस सक्स के कागजादों में गरीबी का ठपा है जरूर लेकिन जो इन अमीरों का बिक गया उसका इमान बिका गया लेकिन जो इन अमीरों का बिक गया उसका इमान बिका गया और एक खोके में मतलब एक करोड एक खोके में तुम्हारे तल्वे चाटने को हो जाएं राजी उन करोड पतियों का ये तजरुबा दिखा क्या कि पैसा तो उस कोठे वाली के भी पास बहुत है लेकिन ये देख उसका भिका क्या मैंने कमाया है नाम है कमाई दौलत तुने जहां तेरी करोडों की रिस्वत रुक गई वहां मेरा नाम रुका क्या और मैं मानता हूँ तेरा रकीब है अमीर मुझसे पर एक बात बता सोड़िये वो तेरे पैर से काटा निकालने के लिए कभी जुका क्या पर एक बात बता सोड़िये वो तेरे पैर से काटा निकालने के लिए कभी जुका क्या एक हवेली वाले भाई साहब अब नहर की खुदाई कर रहे थे जो कहा करते थे कभी है खुदा क्या एक हवेली वाले भाई साहब अब नहर की खुदाई कर रहे थे जो कहा करते थे कभी है खुदा क्या एक सक्स उसका गलेबा पकड़ करके उससे पूछ रहा था साले इतनी देर हो गई बता खुदा क्या एक सक्स उसका गलेबा पकड़ करके उससे पूछ रहा था साले इतनी देर हो गई बता खुदा क्या मैंने उसके नजदीक जाकर उनसे कहा मैंने उनके नजदीक जाकर उनसे कहा बहुत मेहनत करनी पड़ती है भाई साहब तब पता चलता है खुदा क्या खुदा क्या लड़की का बाब है बड़ा पैसे वाला अपने से ज्यादा पैसे वाले के यहां रिस्ता जमा देता है बिचोलिया आया था रिस्ता लेकर कुछ यू लड़की की तनख़ा तो है कम लेकिन रिस्वत से अच्छा कमा लेता है इन लोगों की नजरों में सबसे बड़ा पैसे वाला खड़े हो गए सब जब वो आकर बैठा है अरे एज़तें देनी हैं तो दीजियो उन गरीबों को जिनका हक वो खाकर बैठा है ऐसे ही नहीं बन जाया करते खांदानी कई पुस्तें गुजर जाया करती है खांदानी बनने में ऐसे ही नहीं बन जाया करते खांदानी कई पुस्तें गुजर जाया करती है खांदानी बनने में सम्हाल सम्हाल कर रखता हूं पैर इसलिए नर्वार एक सेकर्ड नहीं लगती गंदी कहानी बनने में